नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मित्रों, मिठाई बांटने के लिए हो जाइए तैयार, क्योंकि तुला राशि वाले जातकों की 15 नवंबर से होंगी राजा जैसे ज़िंदगी। इन लोगों के जीवन में सारे कष्टों समस्याओं से इन लोगों को छुटकारा मिलने वाला है और इन लोगों के जीवन के सारी के सारी समस्याओं से इन लोगों को छुटकारा मिलने के साथ साथ इन लोगों के जीवन में राजा जैसी काफ़ी ठाट बाट से होने वाली है और इन लोगों के जीवन में मिठाई बांटने का समय आ चुका है। आपको बताएँगे सारी जानकारी कि कौन से क्षेत्रों में कार्य करना आपके लिए शुभ होंगे, कौन से मंत्रों का उच्चारण करना शुभ होगा और आपका लकी कलर, लकी नंबर कौन सा रहेगा, इन सभी के बारे में बताएँगे सारी जानकारी और कुछ आसान से उपाय के बारे में। तो आप वीडियो को पूरा देखें, उससे पहले वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि रोज़ाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, आपके जीवन में धन दौलत में बढ़ोतरी होंगी, कार्य क्षेत्र में, व्यापार में आपको विशेष बड़े और सुनहरे अवसरों की प्राप्ति होंगी, आपके सोचने समझने और कार्य करने की इच्छा शक्ति में अवश्य बढ़ोतरी होंगी। वहीं आप किसी नए सामानों की खरीदारी कर सकते हैं, आप किसी नए चीजों की प्राप्ति के लिए काफी ललाहक हो सकते हैं। आपके जीवन में आपको रुपए पैसे में बढ़ोतरी करने के मौके भी अवश्य हासिल होंगे। आपके भाग्य का साथ मिल सकता है। आप अपने कार्य क्षेत्र में विशेष बड़े और सुनहरे अवसरों की प्राप्ति कर सकते हैं। कार्य क्षेत्र में लाभ होंगे। शिक्षा के क्षेत्र में अच्छे परिणाम मिल सकते हैं। बड़े बुजुर्गों के किसी काम के सलाह से आपको लेना पड़ सकता है। आपका करियर में आपको लाभ दे सकता है। आपके जीवन में आपको उद्देश्य प्राप्ति के लिए प्रयास करने होंगे। मानसिक परेशानी से छुटकारा मिल सकता है। आपका व्यापार आप पर गर्व कर सकता है। संतान पक्ष से भी आपको सुखों की प्राप्ति होंगी। आपके पारिवारिक खुशियों में इजाफे होंगे, जिनसे कि आपका आने वाला समय लकी रहेगा। आपके सभी रुके हुए बिगड़े कार्य भी बन जाएँगे। आपके पास धन का आगमन हो सकता है। आपका विवाह भी अच्छे परिवार में तय हो सकते हैं। तेजी से प्रगति कर सकते हैं और सभी प्रकार के दुख दर्द को समाप्त कर सकोगे। आपका आने वाला समय बहुत ही शुभ रह सकता है। भूमि भवन से संबंधित कार्यों में आपको अच्छा फायदे होंगे। परिवार की आर्थिक स्थिति में बड़ा बदलाव हो सकते हैं। जीवन में आए नए सदस्य से आपके जीवन में काफी खुशनुमा वातावरण हो सकता है। आपके जीवन में प्रसन्नता की प्राप्ति होंगी। कार्य क्षेत्र में विशेष बड़े सुनहरे अवसरों की प्राप्ति होंगी तथा आप अपने परिवार से बात कर सकते हैं। आप अपनी समस्याओं को सुलझाने की कोशिश कर सकते हैं। पैसों के मामले में आपका समय काफी अच्छे होंगे। आप अपने खर्चों को कंट्रोल करने की अवश्य कोशिश करें। नौकरी और ऑफिस में आपके अधिकारी का सहयोग मिल सकता है। परिवार में खुशी का माहौल रह सकता है। मन में भावनात्मकता बढ़ सकते हैं और आपको माँ बहनों से फायदा हो सकते हैं। उत्तम विवाह सुख मिल सकता है। जमीन दस्तावेज के दस्तावेज पा सकोगे। आपको संतानों से सुखों की प्राप्ति होंगी और कार्य क्षेत्र में आपको कोई अच्छी खबर मिल सकते हैं। बिजनेस में पैसे कमाने के अच्छे मौके मिल सकते हैं। पारिवारिक जीवन भी आपका कुछ नया कर सकता है, आपके शत्रु भी परास्त होंगे, अविवाहितों का विवाह हो सकता है, घर में संतान का जन्म हो सकते हैं, व्यापार में भी लाभ की प्राप्ति, विद्यार्थियों को भी शिक्षा के क्षेत्र में अच्छा प्रदर्शन करने के मौके मिल सकते हैं और आर्थिक उन्नति हो सकती है, भोग विलास के संसाधनों की प्राप्ति होंगी, उत्तम सैया के सुख की प्राप्ति होंगी, कला जगत से जुड़े लोगों को जीवन में लाभ की प्राप्ति हो सकती है, दाम्पत्य सुखों की प्राप्ति होंगी और कार्य क्षेत्र में विशेष बड़े सुनहरे अवसरों की प्राप्ति होंगी, करोड़ों के धन संपत्ति की प्राप्ति कर सकते हैं। आप अब दिन दुगनी रात चौगुनी तरक्की हासिल कर सकते हैं। माता रानी की कृपा से जीवन में लाभ की प्राप्ति हो सकती है, जिनसे कि आपके सभी सुख सुविधाओं में बढ़ोतरी होंगी। कार्य क्षेत्र में आपके दिल की इच्छाएं भी पूरी होंगी और आपको कारोबार में नए सौदे को अंतिम रूप दिया जा सकता है, जिनसे कि आप अपने जीवन में कई प्रकार के सुख साधनों की प्राप्ति कर सकते हैं। नौकरी बदलने का विचार भी आपके मन में आ सकता है, जो आपके लिए काफी लाभदायक होंगे। व्यापार व्यवसाय में आपको उत्तम मुनाफे की प्राप्ति होंगी। दाम्पत्य जीवन में चले तनाव दूर होंगे। आपको कोई दूर संचार से शुभ समाचार मिल सकते हैं और किसी यात्राओं से अच्छा खासा लाभ मिल सकता है। मित्रों, आपके सहकर्मी समूह के बीच में आपकी लोकप्रियता बढ़ सकते हैं। व्यावसायिक रूप से चीजें सुचारू होंगी, आपको अच्छी खासी प्रगति प्राप्त होंगी, आपकी आमदनी में बढ़ोतरी होंगी, आर्थिक लाभ प्राप्त करने के नवीन रास्ते मिल सकते हैं। भाई बहनों और बड़ों का साथ के साथ आपके सौहार्दपूर्ण और प्रेमपूर्ण रह सकता है। परिवार के सदस्यों के साथ आप किसी छोटी मोटी यात्राओं पर भ्रमण कर सकते हैं। आपका पारिवारिक जीवन भी आनंद में रह सकता है और खुशहाल रह सकता है। आपको जीवन में व्यापारिक दृष्टिकोण से आपका समय काफी अच्छा रह सकता है। आर्थिक लाभ हो सकते हैं। आपके कार्य पूर्ण होंगे, किंतु उनमें कुछ देरी का सामना भी करना पड़ सकता है। दैनिक कार्यों में आप अपने परिवार के सदस्यों की भागीदारी और प्रदर्शन से काफी प्रसन्न होंगे। अच्छी खासी प्रगति भी प्राप्त होंगी। आपका ज्ञान बढ़ सकता है। शिक्षा के क्षेत्र में आप चमक सकते हैं और नवीन तरीकों से समस्याओं को सुलझाने के अपनी विशेष प्रतिभा के लिए पहचान को हासिल कर सकते हैं। व्यावसायिक क्षेत्र में आप प्रशंसा के पात्र रह सकते हैं। आपको अच्छा उत्थान या पदोन्नति भी प्राप्त होंगी। आपकी लोकप्रियता बहुत ही बढ़ जाएंगी, आपकी आमदनी बढ़ जाएंगी, आपका पारिवारिक जीवन भी आरामदायक और काफी सुखद रह सकता है। आपका जीवन साथी बहुत ही प्यार करने वाला, आपकी देखभाल करने वाला हो सकता है। आप अपने कामों को लेकर निश्चित रूप से काफी जिद्दी हो सकते हैं। आप किसी बीमारी से पीड़ित हो सकते हैं। भावनात्मक रूप से आप थोड़े परेशान होंगे और तनाव की स्थितियां रह सकती हैं, परंतु आपको अपनी आंखों की दृष्टि से कोई असुविधा हो सकती है। आपको नेत्र संबंधी सलाह लेना आवश्यक हो सकता है। परिवार के सदस्यों के साथ आपके संबंध काफी अच्छे होंगे। आप अपने जीवन के सभी क्षेत्रों में सफलता एवं समृद्धि को प्राप्त कर सकते हैं। आप अपने वरिष्ठों से लाभ की प्राप्ति कर सकते हैं और व्यावसायिक रूप से आपकी बेहतरीन स्थितियां रह सकती हैं। कमाई बढ़ सकती हैं। आपको कई अन्य स्रोतों से लाभ की प्राप्ति होंगी। दूर की यात्राएं भी फलदायी साबित होंगी। पारिवारिक जीवन भी आपका सुख शांतिपूर्ण और काफी आरामदायक रह सकता है। सभी सदस्य भी एक दूसरे के साथ सौहार्दपूर्ण व्यवहार कर सकते हैं। आज आपके पास अनुकूल परिस्थितियां होंगी। आपको सभी तरफ से लाभ की प्राप्ति होंगी। कार्य क्षेत्र में वरिष्ठ और सहकर्मी के साथ आपके संबंध मधुर होंगे। आपको अपनी प्रतिभा और अपने प्रयासों के लिए उचित मान्यता भी प्राप्त होगा। पारिवारिक जीवन भी आपका खुशियों से उज्जवल रह सकता है। आप एक नया व्यवसाय शुरू करने या विवेकपूर्ण निवेश करने के लिए यह एक बहुत ही अच्छी अवधि हो सकती है। आपका नाम और प्रसिद्धि भी व्यापक हो सकते हैं। आपके पास नए अधिग्रहण हो सकते हैं। आज के दिन मित्रों, आपके जीवन में व्यावसायिक संदर्भ में किसी भी तरह का कोई भी बदलाव करने के लिए आपका समय काफी अच्छे होंगे। आर्थिक पक्ष में भी आपकी मजबूती आ सकती है। आपको सही समय पर अपनी सहायता किसी को बड़ी परेशानी से बचा सकता है। आप अपने प्रेमी के साथ अच्छी तरह से बर्ताव करने की अवश्य कोशिश करें। वित्तीय मामलों को व्यवस्थित करने की अवश्य कोशिश करें। आपको सफलता अवश्य हासिल होंगी। घर की खरीद या नवीकरण आपका समय काफी शुभ रहेगा। उच्च अध्ययन में प्रवेश के लिए परीक्षा या प्रतियोगिता के लिए उपस्थित होने वाले छात्रों को अपने प्रयासों में सफलता हासिल होंगी। वित्तीय, कानून या विज्ञान से जुड़े लोगों के लिए नए रास्ते खुल सकते हैं। निजी यात्राएं लाभप्रद होंगी। पारिवारिक संदर्भ में आपका कुछ सामाजिक समारोह का आयोजन हो सकता है जो आपके जीवन में खुशियां दे सकता है। आपके सारे के सारे इज्जत प्रतिष्ठा में अवश्य बढ़ोतरी होंगी। मित्रों, आपको बताना चाहेंगे कि आपके जीवन में आपको विशेष बड़ी खुशखबरी की प्राप्ति होंगी। पुराना निवेश भी आपको अच्छा खासा मुनाफा दे सकता है। जरूरी कार्य भी आपके सही समय पर हो सकते हैं। जरूरतमंद लोगों की ओर से आपको कोई अच्छी मदद मिल सकती है। जीवन साथी की ओर से भरपूर सहयोग भी प्राप्त होंगे। जरूरी कार्य भी आपके सही समय पर हो सकते हैं। घर परिवार की परिस्थितियां काफी अच्छी रह सकती हैं। लाभदायक परिणाम भी प्राप्त होंगे। लोगों की ओर से बेहतर सहयोग भी आपको प्राप्त होने वाला है। आपके सभी प्रकार की परेशानी का समाधान आपको मिल सकते हैं और कुछ बड़े फैसले भी आपको काफी ज्यादा करने पड़ सकते हैं। घर परिवार में निवेश करने के लिए आपका दिन काफी बेहतर होंगे। प्रेम जीवन के लिए आपका समय काफी अच्छा रह सकता है। लगातार प्रयास करते जाना आपके जीवन में आपको सफलता हासिल करवा सकता है। सेहत से जुड़ी कुछ बड़ी परेशानियां भी दूर होंगे। जीवन साथी के साथ आप मिलकर कहीं घूमने फिरने का प्रोग्राम बना सकते हैं। आपके सभी प्रकार के कार्य सफल होंगे। मन में चल रही सभी चिंताएं दूर होंगी। कार्य क्षेत्र में भी आपके जरूरी कार्य समय हो सकते हैं। पुरानी बातों को आप भुला सकोगे। लोगों की ओर से बेहतरीन कार्य को आप कर सकते हैं। मन में।